कूलाम्स लॉ, देखिए एक ये आवेश है Q, इसको मान लीजिए क्यू वन, और एक ये आवेश है क्यू टू। इनके बीच की दूरी अगर आर मीटर है, इनके बीच की दूरी आर मीटर है, तो जिस तरह से दो वस्तुओं के बीच में गुरुत्वाकर्षण बल लगा था, सेम उसी तरह इन दो आवेशों के बीच में भी एक आवेश वाला बल लगेगा, जिस जिसकी खोज किसने की है? तो भैया कूलाम ने किया था। किसने किया था? कूलाम ने किया था। तो इसे हम लोग कूलाम बल या कूलाम फोर्स के नाम से जानते हैं। दो आवेशों के बीच लगने वाले बल को क्या कहते हैं? कूलाम फोर्स या कूलाम बल के नाम से जानते हैं। ये बल होता है F बराबर one upon four pi epsilon zero Q one Q two by R square. इसे एप्सिलॉन not भी कह सकते हैं, एप्सिलॉन जीरो भी कह सकते हैं। One upon four pi epsilon zero Q one Q two by R square. ये फॉर्मूला सिद्ध करने का ना ही समय है और ना ही सिद्ध करने से कोई फायदा है, क्योंकि इंटरमीडिएट में ये सिद्ध करके दिखाया जाता है, सिद्ध करेंगे भी तो उतना ही आएगा। अब एक बात बताइए, अगर आवेश की मात्रा बढ़ाएंगे, क्यू वन की मात्रा बढ़ाएंगे तो बल ज्यादा लगेगा, यानी दोनों में से किसी आवेश को या दोनों आवेश को बढ़ाएंगे तो बल ज्यादा लगेगा, यानी बड़े आवेश ज्यादा बल लगाते हैं, छोटे आवेश कम बल लगाते हैं। दूसरा, अगर इनके बीच की दूरी बढ़ा देंगे तो दोनों में उल्टा संबंध है, बल घट जाएगा, यानी करीब रखे आवेश ज्यादा बल लगाते हैं, दूर रखे आवेश ज्यादा बल नहीं लगा पाते हैं। One upon four pi epsilon zero एक कांस्टेंट वैल्यू है, इसको याद रखिएगा। नौ गुणे दस के पावर नौ होगा, नाइन पॉइंट एट जी की वैल्यू है। अब इतना आपको पता पता होना चाहिए तभी आप सॉल्व कर पाएंगे, अदरवाइज आप सॉल्व ही नहीं कर पाएंगे, आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ये वैल्यू आपको पता होना चाहिए। नौ गुणे दस के पावर कितना होता है? नौ। ये कांस्टेंट है, इसे याद रखिएगा। जैसे हम आपसे एक सवाल दे देंगे और क्वेश्चन दे देंगे कि मान के चलिए ये एक आवेश है जो दस कूलाम का है, किसका है? दस कूलाम का है, और एक ये वाला बल है जो पांच कूलाम का है। कितने कूलाम का है भैया? पांच कूलाम का है। इनकी बीच की दूरी दो मीटर है। कितने मीटर है? दो मीटर है। तो इनके बीच लगने वाला आकर्षण बल बताइए कितना होगा, इनके बीच लगने वाला आकर्षण बल कितना होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, बल F बराबर one upon four pi epsilon zero Q one Q two by R square. तो वन अपॉन फोर पाई की जगह नौ गुणे दस के पावर नौ लिख देंगे, क्यू वन के जगह क्यू वन की वैल्यू, क्यू टू के जगह क्यू टू की बटा आर रख के आर का स्क्वायर करके आंसर निकालेंगे लोग। कितना आना चाहिए देखिए तो one upon four pi epsilon zero, one upon four pi epsilon zero की जगह पे नौ गुणे दस के पावर नौ गुणे क्यू वन कितना है दस, क्यू टू कितना है पाँच, आर स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, आर स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा चार आ जाएगा। इसको काटेंगे तो कितनी बार में कटेगा, ढाई बार में कट जाएगा। कितनी बार में? ढाई बार में कट जाएगा। कितना आ रहा है? नौ पच्चीस पैंतालीस। कितना आ रहा है? आ गया तीन मीटर की दूरी पे ये नौ कूलाम है, ये दस कूलाम है। आप बता दीजिए फटाफट, देखिए ध्यान से, one upon four pi epsilon zero की जगह नौ गुणे दस के पावर नौ, क्यू वन के जगह पे दस, क्यू टू के जगह पे नौ बटा आर स्क्वायर, तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ कट गया, और यानी नौ गुणे दस के पावर दस कर दीजिए।